Hey guys, welcome back to my channel edugraber और आप सबका स्वागत है फिर से हमारी एक न्यू वीडियो में। सो, जैसे कि आप लोग अभी मेरी स्क्रीन पर देख ही सकते हो कि यहाँ पर मैंने कौन सी साइट खोली हुई है, ये है यूजीसी की साइट, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की ऑफिशियल साइट। तो ये मैंने यहाँ पे इसलिए खोल रखी है बिकॉज आज की जो वीडियो हमारी होने वाली है वो होने वाली है हमारी ugc net की 2022 के एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। क्योंकि जो यूजीसी के चेयरमैन हैं उन्होंने काफ़ी दिन पहले ही जो है एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग एक ट्वीट किया था कि जून के फर्स्ट वीक या फिर सेकेंड वीक में जो है आपके ugc net के एग्जामिनेशन हो सकते हैं। लेकिन उन्होंने एग्जामिनेशन का ट्वीट तो कर दिया बट फॉर्म के लिए कुछ भी कोई इंडिकेशन नहीं दिया था। और तब से जो है सबके सब बच्चे, क्योंकि उन्होंने एग्ज़ाम के बारे में बता दिया था तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा हेडेक हो गया था बच्चों को कि फॉर्म तब तक आए ही नहीं है। तो इसीलिए फॉर्म के रिगार्डिंग काफ़ी दिनों से ये चल रहा था कि हो सकता है कि लास्ट वीक में आ जाएँ या फिर अप्रैल के मिड में आ जाएँ, इस तरीके से चीज़ें चल रही थी। लेकिन अब जो है ऑफिशियली आपके जो है फॉर्म रिलीज़ हो चुके हैं ugc net के लिए, ठीक है। लेकिन इस बार जो है एक इंपॉर्टेंट और ध्यान रखने वाली बात क्या होने वाली है, आप यहाँ पे सामने स्क्रीन पर भी देख सकते हो, लिखा हुआ है UGC NET दिसंबर 2021 एंड जून 2022 मर्ज्ड साइकिल, ठीक है। क्योंकि कोरोना की वजह से जो है पिछला वाला साइकिल भी पूरा का पूरा बिगड़ गया था और पिछले साल भी दो साइकिल्स को मर्ज करके जो है पेपर लिया गया था। तो इस साल भी यही हुआ है कि क्योंकि दिसंबर में, यानी कि जैसे कि एक साल में दो बार होता है ugc net का पेपर, और पिछले साल जो है दिसंबर में नहीं हो पाया था कोविड के सर्कमस्टांसेस की वजह से, तो इस बार का जो नेट होने वाला है वो दिसंबर 2021 और जो जून 2022 को मर्ज करके होने वाला है, ठीक है। और आपका जो एग्जामिनेशन होता है वो आपका दो शिफ्ट में होता है, एक मॉर्निंग शिफ्ट में होता है और एक इवनिंग शिफ्ट में होता है। तो आपका कौन से शिफ्ट में होने वाला है वो सब आपको फॉर्म जब आप भर दोगे और जब आपका एडमिट कार्ड आएगा उसमें आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में आपको क्या बताने वाली हूँ, आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आप स्टेप बाय स्टेप अपना ugc net का एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हो। आपको यहाँ पे पूरा नोटिस भी दिखाने वाली हूँ कि क्या-क्या जो है इन्फॉर्मेशन ugc net ने रिलीज़ करी है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना है, एक भी स्टेप मिस कर दोगे तो आपसे गलती हो सकती है, ठीक है। तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए कीप वॉचिंग द वीडियो, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों के साथ भी शेयर करना। और इस तरीके की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एकदम टाइम पर चाहिए और एग्जामिनेशन में भी हेल्प चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और आगे जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर एक notification का, अ, वीडियो का notification आप तक पहुँच जाए, ठीक है। को जो हम एक बारी ओपन कर लेते हैं यहाँ पे कि इन्होंने इस नोटिस में क्या-क्या चीज़ें जो हैं दिखा रखी हैं। इसके सामने जो आपको पीडीएफ खुल के आ जाएगा notification का, ओके।
सो, ये है आपका notification, मैं इसको जूम कर देती हूँ आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि पब्लिक नोटिस आपका थर्टीथ अप्रैल को जो है ये रिलीज़ हुआ था यहाँ पे। तो NTA has been entrusted by the university grant commission with the task of conducting UGC NET, यानी कि आपका जो नेट का एग्जामिनेशन है वो कौन सी एजेंसी कंडक्ट करवाती है, एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। अभी हाल फिलहाल में जितने भी एंट्रेंस और एग्जामिनेशन होने लगे हैं वो सबके सब जो है एनटीए के हाथ में गवर्नमेंट ने सौंप दिए हैं, ठीक है। तो national testing agency will conduct UGC NET December 2021 and June 2022 merge, ठीक है, फॉर जेआरएफ। जैसे कि आपको पता ही होगा, अगर आपको नहीं पता है कि जेआरएफ और नेट में क्या फ़र्क होता है तो उसके रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ कि जेआरएफ के लिए क्या आप, आपको क्वालिफिकेशन चाहिए, किस तरीके से जेआरएफ होता है, किस तरीके से नेट होता है, दोनों में क्या फ़र्क है, उसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ। आप ऊपर लिंक से भी देख सकते हो, आई बटन से, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लिंक से देख सकते हो, ठीक है। And eligibility for assistant professor, तो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर वो एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के लिए इस वीडियो को देख रहे हैं तो ऑब्वियसली उनको पता ही होगा कि नेट किस लिए होता है। नेट आपका प्रोफेसर बनने के लिए एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया प्राप्त करने के लिए एग्जामिनेशन होता है, यानी कि अगर आप नेट का पेपर पास कर लेते हो तो आप एलिजिबल हो जाते हो कि आप किसी यूनिवर्सिटी में जाके असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए वहाँ पे इंटरव्यू देकर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। डायरेक्ट जॉब आपकी नहीं लगती है, इस कन्फ्यूजन में मत रहना कि आपको डायरेक्ट जॉब लग जाती है, डायरेक्ट नहीं लगती है, बस आपको ये एक एलिजिबिलिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये हैं आपकी सारी की सारी इंपॉर्टेंट डेट्स। यहाँ पे लिखा है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है थर्टी अप्रैल से जो स्टार्ट हुए हैं, लास्ट डेट जो है होगी आपकी वो 20 मई रहेगी शाम 5 बजे तक। और उसके बाद आपका जो last date for submission of examination fee, यानी कि जो आप फॉर्म भरोगे उसकी जो भी फीस लगेगी वो भी सेम ही डेट तक रहेगी, बीस मई दो हज़ार, बीस मई दो हज़ार बाईस तक। लेकिन फॉर्म जो आप केवल 5 बजे तक भर सकते हो और फीस सबमिशन जो है आप रात के साढ़े ग्यारह बजे तक भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन के लिए विंडो जो खुलती है, यानी कि आप, आपने कोई गलती कर दी है फॉर्म में, तो बाद में जब उसको करेक्ट करने के लिए जो आपका विंडो खुलेगा वो 21 से 23 मई यानी कि 3 दिन के लिए खुलेगा। उसके बाद आपका intimation of cities, intimation of cities of exam centre, जो भी आपके एग्जाम सेंटर्स कहाँ कहाँ होने वाले हैं वो अनाउंस अभी यहाँ पे डेट नहीं लिखी गई है, वो आपको सून जो है बता दिया जाएगा। उसके बाद एडमिट कार्ड भी आपको बता दिया जाएगा। एडमिट कार्ड वैसे जब आपका एग्जामिनेशन होता है उसके पहले वन वीक के अंदर जो है आपका आ जाता है, ठीक है। आपका एग्जामिनेशन का डेट भी यहाँ पे अभी जो है कंफर्म नहीं है, लेकिन यूजीसी के चेयरमैन ने जो है बोला था ट्वीट पर अपने काफ़ी दिनों पहले कि जून के पहले हफ्ते या फिर दूसरे हफ्ते में आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट हो सकता है, लेकिन क्योंकि फॉर्म काफ़ी लेट रिलीज़ हुए हैं तो अभी उसका थोड़ा सा आप जो है कंफर्मेशन नहीं मान सकते, उसको थोड़ा सा भी आप टेंटेटिव मान सकते हो क्योंकि चेंज हो सकता है अभी डेट्स में, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको एग्जामिनेशन बताया था, एक फर्स्ट शिफ्ट में होता है, एक सेकंड शिफ्ट में। फर्स्ट शिफ्ट होती है आपकी 9 से 12 की और सेकंड शिफ्ट होती है आपकी 3 से 6 बजे की, ठीक है।
और एप्लीकेशन फ़ीस जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो आपकी होने वाली है यूजी जो जनरल कैटेगरी होती है यानी कि जो अनरिजर्व्ड होते हैं उनके लिए आपकी ग्यारह सौ होने वाली है। ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए आपकी साढ़े पाँच सौ होने वाली है। एस सी एस टी और थर्ड जेंडर के लिए आपके लिए टू सेवेंटी फाइव होने वाली है, ठीक है। तो उसके बाद इन्होंने जो एक और important information and dates at a glance, इसको भी मैं एक बारी खोल के मैं आपको दिखा देती हूँ कि यहाँ पे जो है आपके इंपॉर्टेंट डेट्स का एक अलग से भी pdf यहाँ पे अपलोड किया गया है, ठीक है। वो तो था जो आपकी पहले वाला pdf था उसमें आपकी सारी इन्फॉर्मेशन थी, और यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट डेट्स के रिगार्डिंग आपका एक और नोटिस जो यहाँ पे अपलोड कर रखा है सेम चीज़ों के लिए, वही सेम इन्फॉर्मेशन इसमें सारी की सारी है, डेट वगैरह और आपकी जो भी एग्जामिनेशन फ़ीस होने वाली है और जितनी भी वहाँ पे चीज़ें थी वो सब की सब। लेकिन जो एक्स्ट्रा चीज़ें वो ये है कि आपका एग्जामिनेशन कितनी देर का होने वाला है। एग्जामिनेशन होता है आपका तीन घंटे का। जैसे कि जो भी आप नेट का प्रिपरेशन आप लोगों में से कर रहे हैं उनको पता होगा कि नेट में आपको दो पेपर देने होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में आपके फिफ्टी क्वेश्चंस आते हैं और पेपर टू में यानी कि जो आपका सब्जेक्ट वाला पेपर होता है जिसमें भी आपको टीचिंग करना है तो वो आपका हंड्रेड मार्क्स का होता है। तो दोनों को मिलाकर आपको जो है वन एट्टी मिनट्स यानी कि आपको जो है तीन घंटे का पेपर जो है आपसे लिया जाता है, जिसमें कि आपका कोई भी ब्रेक नहीं होता है। यहाँ पे लिखा है no break between paper one and paper two. आप यहाँ पर नीचे जो है देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे लिखा है registration of online application form for UGC NET, ठीक है। तो इसको सिंपली आपको जो है क्लियर टैप कर लेना है। उसके बाद आपके सामने जो आपका एग्जामिनेशन फॉर्म खुल के आ जाएगा कि आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे फिलअप करना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म और एप्लीकेशन नंबर आपको तब डालना है अगर आप ऑलरेडी जो है यहाँ पे रजिस्टर कर चुके हो और आपके पास जो आपका फॉर्म नंबर आ गया और पासवर्ड आ गया तो आप डायरेक्ट यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। लेकिन क्योंकि अभी हमने जो है यहाँ पे एक भी स्टेप नहीं किया है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख रहे होगे, मैं इसको एक बार हाईलाइट करके दिखा देती हूँ आपको, ये रहा न्यू रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे जो है सिंपली टैप कर लेना है, न्यू न्यू रजिस्ट्रेशन। और यहाँ पे सारे के सारे आपके जो है स्टेप्स लिख रखे हैं कि आपको फर्स्ट स्टेप क्या करना है, सेकंड स्टेप क्या करना है। तो फर्स्ट स्टेप तो यही है कि आपको रजिस्ट्रेशन करना है, सेकंड स्टेप में आपको जो है उसको लॉगिन करना है उस रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड के साथ, और देन जो है आपको अपना फॉर्म फिलअप करना है और जितनी भी चीज़ें उसमें जो अपलोड करनी है उनका साइज़ भी यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। और स्टेप थ्री आपको फाइनली जो है फ़ी पेमेंट यहाँ पे आपको कर देनी है, ओके। तो अगर आपने ये सब चीज़ें पढ़ ली हैं तो इसको यहाँ पे आप कर सकते हो क्लिक here to proceed. तो इसको क्लिक करने से पहले आपको यहाँ पे टिक करना होगा कि I have down click here to proceed. यहाँ पे आपको अपना कैंडिडेट नाम डालना है, मैं आपको जूम कर देती हूँ। कैंडिडेट यानी कि आपको अपना नाम डालना है, फिर आपको फादर का नेम डालना है, मदर का, आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है, आपका जेंडर, आइडेंटिटी टाइप यानी कि जो भी आप अपना एक आइडेंटिटी कार्ड प्रोवाइड करने वाले हो, चाहे आधार कार्ड या वोटर आईडी कुछ भी, ठीक है, उसका यहाँ पे नंबर डालना है। देन आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी है, ये सब आपका जो है थोड़ा बहुत ऑप्शनल है, लोकेलिटी, कंट्री, स्टेट वगैरह आपको सारा का सारा जो है आपका एड्रेस है वो यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। Pin code, email address, confirm email, confirm करना है आपको ईमेल एड्रेस को। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज अगर आप जो भी मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस डालते हो वो हमेशा आपको अपना डालना चाहिए, बिकॉज सारी इन्फॉर्मेशन आपकी उसी पर जो है आती है, ठीक है। तो अगर आपकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन सेम है तो आप यहाँ पे सेम एज प्रेजेंट एड्रेस कर दोगे तो ये ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आपको जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद लॉगिन करना है सेम पासवर्ड के साथ, तो यहाँ पे आप जो भी पासवर्ड बनाओगे उसको कहीं ना कहीं लिख ज़रूर लेना, क्योंकि एवरी टाइम आप जब भी कोई इन्फॉर्मेशन के लिए साइट पर आओगे तो आपको उसी पासवर्ड के साथ जो है लॉगिन करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पासवर्ड को कंफर्म कर लेना। उसके बाद आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछेगा कि इन केस आप अपना पासवर्ड भूल जाते हो तो आप कौन से क्वेश्चन के साथ जो है लॉगिन कर सकते हो। फिर उसके बाद आपको जहाँ पे कैप्चा दे रखा है सिक्योरिटी पिन, इसको यहाँ पे आपको फिल कर देना है। तो ताकि आप लोगों को टाइम ज़ाया ना हो, मैं इन सबको फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पे लेके चलती हूँ, ओके। तो अब हमने यहाँ पे सारी की सारी इन्फॉर्मेशन को फिल कर लिया है। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे, यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे, ओके। उससे पहले आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन को ठीक से पढ़ लेना है, सारी जो भी आपने भरी है उसको एक बारी आपको ठीक से पढ़ लेना है, और अगर आपने ठीक सब कुछ भरा है तो आपको I agree कर देना है, ओके। अगर आपको इसमें कोई भी मिस्टेक गलती नज़र आती है जो आपको ठीक करनी है तो आप यहाँ पे एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करोगे, और अगर आपका सब कुछ ठीक है तो आप यहाँ पे सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे भी क्लिक कर सकते हो, ओके। तो तब तक ये सबमिट नहीं होगा जब तक आप यहाँ पे सारे के सारे कॉलम्स को टिक नहीं कर दोगे कि आप अपने अपना name, date of birth, father name वगैरह आप सब कुछ यहाँ पे ठीक फिल किया है और उसको ठीक से रिव्यू कर चुके क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके फ़ोन पे जो भी ओटीपी आएगा वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है, ओके। हमने अपना ओटीपी फिल कर लिया है तो हम करेंगे सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म। के बाद ही जो है आपके पास आगे फॉर्म भरने के ऑप्शंस आ पाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स में आपने सिर्फ अपनी अभी तक कॉन्टैक्ट डिटेल्स को फिल किया है, अब बाकी सारी एग्ज़ाम की जो भी आपकी एग्जामिनेशन की रिक्वायरमेंट है वो सब आपको अब फिल करनी है। तो यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स पे जो है क्लिक करना है। अब इसमें आपकी आधी चीज़ें जो है ऑलरेडी फिल्ड हैं जो कि आपने फर्स्ट स्टेप पर जो है फिल करी थी। अब बाकी जो आपको यहाँ पे फिल करनी है वो ये है कि अगर आपका जो फादर का नेम है उनका नेशनैलिटी आपका क्या है, फिर वो भी आपको यहाँ पे फिल कर लेना है, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पिन को जो है टाइप करके यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। तो मैं इसको एक बार फिल यहाँ पे कर लेती हूँ, देन हम इसको जो है नेक्स्ट स्टेप पे लेके चलेंगे। तो यहाँ पे सब कुछ मैंने इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर ली है और अब यहाँ पे सिक्योरिटी पिन को लॉगिन यहाँ पे टाइप करके इसको जो है हम लॉगिन कर लेंगे, ओके। तो हम इसको नेक्स्ट सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। अगर आपने सब कुछ ठीक से फिल किया है तो आप इसको येस कर देना, ये आपको नेक्स्ट स्टेप पे लेके चला जाएगा, ठीक है। Do you have Aadhaar number, तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना है। येस करने के बाद सबमिट कर देंगे।
तो अब यहाँ application form I am not willing to share my Aadhaar number. तो मैं आपको प्रेफर करूँगी कि क्योंकि वहाँ पे जो है आईडी जब आप एंट्री करोगे एग्जामिनेशन फॉर्म में तो वहाँ पे आपकी आईडी को जो है मैच किया जाता है आपकी आपके एप्लीकेशन फॉर्म और आधार कार्ड के साथ जो भी आपने अपनी आइडेंटिटी फिल करी है, ठीक है। तो प्लीज़ यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर ज़रूर डालना। आधार नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे जो टिक है यहाँ पे इसको क्लिक कर लेना है। I confirm that I have read the read and understood all the instructions as described above. उसके बाद आपको सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो आपको नेक्स्ट पेज पे लेके चला जाएगा। अब यहाँ पे आपको सारे का सारा जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म का प्रोसेस यहाँ पे आपका स्टार्ट हो जाएगा कि आप किस चीज़ के लिए यहाँ पे अप्लाई कर रहे हो, जे आर एफ के लिए कर रहे हो या फिर सिर्फ नेट के लिए कर रहे हो, और आपका जो सब्जेक्ट है वो आप नेट में कौन सा कौन से सब्जेक्ट के लिए अपना NET EXAMINATION देने वाले हो, आपका जो एग्जामिनेशन के लिए सिटी होने वाली है उसका क्या प्रेफरेंस आप रखने वाले हो, आपका जो गार्डियन है यानी कि जो आपके फादर हैं या फिर आपकी मदर है उनका ऑक्यूपेशन क्या है, तो वो सब आपको यहाँ पे डालने के बाद उनकी क्वालिफिकेशन डालने के बाद उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी पिन यानी कि जो भी कैप्चा दे रखा है यहाँ पे फिल करने के बाद आप उसको सेव एंड नेक्स्ट कर दोगे, ठीक है। तो मैं इसको फिल करके तो यहाँ पे आपके पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि पीजी जो आपने अपनी मास्टर्स करी है उसके बारे में आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको फिल करनी है कि आपका पासिंग स्टेटस क्या है। अगर आप अपीयरिंग हो तो आप अपीयरिंग डालोगे, अगर आप ऑलरेडी पास हो तो पास डालोगे। और उसके बाद आपका स्ट्रीम यानी कि आपने कौन से सब्जेक्ट में किया है, आपका क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन फॉर्म कौन सा है, इंडिया है या फिर आउटसाइड इंडिया है, आपकी जो यूनिवर्सिटी आपने कौन सी यूनिवर्सिटी से जो है इसको किया है अपने मास्टर्स को, और ईयर ऑफ पासिंग या फिर ईयर ऑफ अपीयरिंग, और वेदर इन फाइनल ईयर और फाइनल ईयर रिजल्ट अवेटेड में हो आप। तो अब आपको नेक्स्ट स्टेप पे लेकर आ गए कि वेदर एम फिल पास आपने की है या फिर नहीं की है, क्योंकि अब एम फिल रिमूव हो चुकी है, लेकिन जिन्होंने पहले ईयर्स में जो है पासिंग कर रखी है तो उन्होंने एम फिल कर रखी है तो वो अपना येस कर सकते हैं। बाकी जो भी परस्यूइंग में है या फिर येस या नो अपने अकॉर्डिंग इसको चूज़ कर सकते हो। फिर आपने पीएचडी के बारे में लिखना है कि आपने पीएचडी जो है पास कर रखी है या, या नहीं, आपने कोई रिसर्च एग्जामिनेशन कर रखा है कि नहीं। उसके बाद आपको सिक्योरिटी पिन डालने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट भी कर देना है। तो मैं इसको ऑलरेडी फिल कर लेती हूँ, तब आपको अब हमारा फॉर्म जो है कम्प्लीटली बस होने ही वाला है जस्ट। तो बस आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे जो है सबमिट करना है, उसके बाद आपको फाइनल सबमिशन करके फ़ी पेमेंट कर देनी है। तो यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटोग्राफ यहाँ पे जिसका साइज़ यहाँ पे मैक्सिमम 200 होना चाहिए और सिग्नेचर जिसका आपका मैक्सिमम साइज़ आपका थर्टी के बी होना चाहिए। तो हम इसको यहाँ पे अपलोड कर देते हैं एक बार। हमने यहाँ पे अपना फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों को अपलोड कर दिया है और यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालने के बाद अब इसको सेव एंड नेक्स्ट क्लिक कर देना। अब यहाँ पे इसको रिव्यू करने के लिए बोल रहा है, आपने जितनी भी इन्फॉर्मेशन फिल की थी आप उसको एक बार रिव्यू कर लेना, तभी आप जो है यहाँ पे फाइनल सबमिशन करना यानी कि अपनी फ़ीस को सबमिट करना। ओके, तो ये सारे का सारे इन्फॉर्मेशन आपको दिखा रहा है, आपने जितनी भी अभी तक फिल करी है तो आप इसको जो है अच्छे से ठीक से चेक करने के बाद ही जो अपना एग्जामिनेशन का फ़ीस जो है उसको पे करना। ओके, तो यहाँ पे ये सारे का सारा इन्फॉर्मेशन है जितना भी आपने अभी तक फिल किया था, जो भी आपके फॉर्म के ऊपर आने वाला है। उसके बाद आप यहाँ पे जो है आपने जो जो चीज़ें यहाँ पे वेरीफाई कर ली आप उन सबको यहाँ पे टिक कर लेंगे और यहाँ पे I agree करके उसको सबमिट कर देंगे, ठीक है। तो सर ये सारी इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद और सारे कॉलम्स को टिक करने के बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक कर लेना है। Then final submission of application पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। बट मेक श्योर करना कि आपने सारे के सारे इन्फॉर्मेशन को ठीक से पढ़ लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, आपका एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आपका सिर्फ फ़ी पेमेंट जो है यहाँ पे बच गया है, ठीक है। अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट करना है तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म एडिट पे करोगे, क्योंकि आफ्टर पेमेंट के बाद आप कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते हो। तो आपको जो है पहले से ही मेक श्योर करना है कि आपने सब कुछ सही भरा हो। अगर आपने सब कुछ चेक कर लिया है तो यहाँ पे आप करोगे you your email ID to be verified, click here to verify your email ID. उसके बाद ही जो आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म का जो फ़ी पेमेंट है वो कर पाओगे, ठीक है। ये आपका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे शो हो गया है जो मैंने अभी ब्लर कर रखा है। तो यहाँ पे अपना सिक्योरिटी पिन डालोगे आपका, ठीक है, जो भी आपके पास आया होगा। तो नीचे दिया गया सिक्योरिटी पिन हम यहाँ पे सब टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको ये नेक्स्ट स्टेप पर लेकर चलेगा।
उसके बाद आपका ओटीपी आया होगा ईमेल आईडी पर, वो आपको यहाँ पे सबमिट करके वेरीफाई कर लेना है, ओके। यहाँ पे हमने ओटीपी को टाइप।
तो यहाँ पे हमने अपने ओटीपी को आप टाइप कर लिया, उसके बाद यहाँ पे इसको वेरीफाई कर देते हैं। अब आपको आपको करना है click here to go to home. अब आपका यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन फ़ी आप पे करने के लिए अवेलेबल हो, सॉरी एलिजिबल हो चुके हो। तो यहाँ पे आप करोगे अपनी पे एग्जामिनेशन फ़ी, जो भी आपने कैटेगरी फिल किया उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको आपका जो भी फ़ी पेमेंट है शो करेगा। अगर आप O B C S C S T हो तो उसके अकॉर्डिंग शो करेगा, अगर आप जनरल हो तो उसके अकॉर्डिंग शो करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप पे एग्जामिनेशन फ़ी पे जहाँ पे क्लिक कर दोगे, उसके बाद आप यहाँ पे अपना मोड सेलेक्ट करोगे, आप कौन सी मोड से जो है पेमेंट करना चाहते हो। तो ऑब्वियसली भी सिर्फ ऑनलाइन पेमेंट से ही आप कर सकते हो, क्योंकि आपने एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन फिल किया है। तो प्रोसीड फॉर पेमेंट। उसके बाद यहाँ पे आपका ऑप्शन दिखा देगा कि किन किन ऑप्शन से आप जो है यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। लाइक अगर आप किसी कार्ड से पेमेंट कर रहे हो तो कौन से बैंक के कार्ड से आप यहाँ पे जो है पेमेंट करने वाले हो। अगर आप किसी अदर बैंक से कर रहे हो तो आप यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे इसको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे टिक कर लेना, देन प्रोसीड फॉर पेमेंट। आपको जिस भी मोड से करना है, वी पी ए टाइप कर गया फिर क्यू आर मोड, तो हम यहाँ पे क्यू आर मोड को क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्कैनर शो कर रहा है और आपको टाइम देगा आपको पेमेंट करने का। तो once you have made the payment आपके पास अपना pdf आ जाएगा एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए। सो, ये था पूरा प्रोसेस कि आप किस तरीके से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को जो है यहाँ पे सबमिट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आपको ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस और भी चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।